आज हो रहा है अध्याय छठा। अध्याय छठा में कल पढ़ाए थे परिस्थिति परिस्थिति तथा भूमिका, है ना, शुरू किए थे। आज शुरू हो रहा है, हेडिंग है अध्याय छठा में परिस्थिति का अर्थ तथा परिभाषा, है ना, meaning and definition of status, परिस्थिति का अर्थ एवं परिभाषा, meaning and definition of status, first year eleventh की पढ़ाई हो रही है। देखिए राल्फ लिंटन, ये राल्फ लिंटन कौन है? एक समाजशास्त्री हैं। राल्फ लिंटन ने परिस्थिति को परिभाषित करते हुए लिखा है कि कॉमा सामाजिक व्यवस्था मतलब सामाजिक सिस्टम, सोशल सिस्टम, सामाजिक व्यवस्था के अंतर्गत किसी व्यक्ति को एक समय विशेष में जो स्थान प्राप्त होता है उसी को उन व्यक्ति का परिस्थिति कहा जाता है। बात समझिए, राल्फ लिंटन ने परिस्थिति को परिभाषित करते हुए लिखा है कि सामाजिक व्यवस्था के सोशल सिस्टम के अंतर्गत किसी व्यक्ति को एक समय विशेष में जो स्थान प्राप्त होता है उसी को उस व्यक्ति का परिस्थिति कहा जाता है। Full stop. इसके बाद आइए आगबर्न तथा निमकॉफ, ये कौन है? एक समाजशास्त्री हैं। आगबर्न और निमकोफ कौन है? एक समाजशास्त्री हैं। आगबर्न निमकोफ के अनुसार कोमा परिस्थिति की सबसे सरल परिभाषा यह है कि परिस्थिति वह पद है, परिस्थिति स्टेटस वह पद है जो समूह में, जो ग्रुप में व्यक्ति के स्थान का प्रतिनिधित्व करता है। वह समूह व्यक्ति के स्थान का क्या करता है? वह पद है जो समूह में व्यक्ति के स्थान का प्रतिनिधित्व करता है। फिर सुनिए, आग बंद निमकॉफ के अनुसार कोमा परिस्थिति की सबसे सरल परिभाषा यह है कि कोमा परिस्थिति वह पद है, वह पद है जो समूह के व्यक्ति के स्थान का प्रतिनिधित्व करता है। क्या करता है? प्रतिनिधित्व करता है। इसे क्या कहते हैं? परिस्थिति कहा जाता है। देख रहे हैं, दो समाजशास्त्री का हो गया। अब देखिएगा जॉन लेवी ने, जॉन लेवी के शब्दों में भी जान जाइए, ये भी समाजशास्त्री हैं। जॉन लेवी के शब्दों में कोमा किसी सामाजिक संरचना में, स्ट्रक्चर में व्यक्ति अथवा समूह की संस्थागत पदों की संपूर्णता का नाम ही परिस्थिति है, है ना। संपूर्णता का नाम ही परिस्थिति है। उपयुक्त परिभाषा से स्पष्ट होता है कि अब अब लिखने की शैली सीखिए। उपयुक्त परिभाषा से स्पष्ट होता है कि जब परिभाषा के आधार पर हम कह सकते हैं कि कि एक व्यक्ति समाज द्वारा मान्यता प्राप्त जिन अनेक पदों पर रहकर अपना कार्य करता है, उन्हीं के आधार पर समाज में उसे एक विशेष पद का स्थान मिल जाता है। इसी पद को व्यक्ति की परिस्थिति कहा जाता है। परिस्थिति को, परिस्थिति की अवधारणा को इसकी पर कुछ प्रमुख विशेषताओं की सहायता से निम्नलिखित रूप से स्पष्ट कर सकते हैं। इसकी परिभाषा को हम निम्न रूप से समझ सकते हैं। पहला, परिस्थिति किसी व्यक्ति अथवा समूह को सामाजिक व्यवस्था सिस्टम में मिलने वाला वह पद है जो समाज द्वारा मान्यता प्राप्त उनके अधिकारों को स्पष्ट करता है। पहला। दूसरा, परिस्थिति एक संस्थागत पद है जिसका तात्पर्य यह है कि व्यक्ति के जिस पद को समाज की समझ परम, समाज की परंपराओं अथवा कानूनों के द्वारा मान्यता दी जाती है, उसी को उस व्यक्ति का परिस्थिति कहा जाता है। तीसरा, परिस्थिति की प्रकृति एकाकी नहीं होती है। और चौथा, परिस्थिति की अवधारणा प्रतिष्ठा प्रेस्टीज की से भिन्न है। एक उच्च परिस्थिति का व्यक्ति जैसे अधिकारी का अधिकारी अधिकारी या मंत्री, अधिकारी या मंत्री यदि अपने व्यक्ति अपने कर्तव्यों का समुचित रूप से निर्वाह नहीं करता है तो उसकी परिस्थिति से ऊंची से ऊंची रह सकती है, लेकिन उसे समाज से अधिक प्रतिष्ठा प्राप्त नहीं हो हो सकता। इसी इसी तरह यदि एक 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 निजी परिस्थिति का कर्मचारी या श्रमिक अपने दायित्वों का बहुत अच्छा ढंग से पूरा करता है तो उसे उस ऊंची प्रतिष्ठा प्राप्त हो सकती है, प्राप्त हो सकती है। समाज में व्यक्ति, पांचवा, समाज में व्यक्ति को जो अनेक परिस्थिति प्राप्त होता है उसी को संपूर्णता को हम व्यक्ति का परिस्थिति कहते हैं। छठा, दिस फीचर का कहना है कि परिस्थिति कुछ सीमा तक एक एक समा एक मानसिक तथ्य है। सातवां, व्यक्ति को मिलने वाली सभी परिस्थितियां एक जैसी नहीं होती है, एक जैसी नहीं होती है। अगला पॉइंट है आठवां, परिस्थिति का भूमिका से घनिष्ठ संबंध होता है। समाज में व्यक्ति की कोई भी परिस्थिति ऐसी नहीं होती जिसकी एक विशेष भूमिका न हो। परिस्थिति और भूमिका में काफ़ी हमें हमें घनिष्ठता देखने को मिल, मिल, मिलती है। इस प्रकार हम कह सकते हैं कि परिस्थिति की विशेषता से स्पष्ट होता है कि परिस्थिति और भूमिका में भी विशेष संबंध है और विशेष अनुनासिक संबंध है। अब देखिएगा, परिस्थिति के हम परिभाषा हो गया है, परिस्थिति की परिभाषा हो गया है, परिस्थिति की विशेषता भी हो गया। अभी बीस आठ प्रकार के हैं। एग्जाम में आएगा परिस्थिति और भूमिका का क्या अर्थ है, क्या समझते हैं, तो तो आपको इसका अर्थ लिखना पड़ेगा। हाँ, और एक क्वेश्चन आएगा परिस्थिति की कौन कौन सी विशेषताएं हैं, परिस्थिति विशेषता क्या समझते हैं, परिस्थिति का विशेषता क्या अर्थ है, आंसर एक होगा, ध्यान देना है। परिभाषा अलग है और विशेषता क्या है, विशेषता अलग है, परिभाषा अलग है। आपको विशेष आपको विशेष ध्यान देना है कि परिस्थिति में क्या लिखना है और हमको विशेषता में क्या लिखना है। हाँ, परिस्थिति का अर्थ परिभाषा एग्जाम में आएगा। परिस्थिति का कोई एक परिभाषा लिखिए, है ना, परिस्थिति का कोई परिभाषा लिखिए, आपको अच्छा से लिखना है। परिस्थिति की परिभाषा इस प्रकार है कि फलना के अनुसार, अकबर के अनुसार फलना हमने अभी आपको लिखा दिए हैं, उसी को वह पद है, इसको डिटेल में लिखिएगा। आपको जो क्वेश्चन मांग बोलता है वो आंसर दीजिएगा, आपको मिलेगी सोलिड नंबर। जैसे आएगा परिस्थिति की विशेषता से क्या समझते हैं, परिस्थिति की विशेषता का क्या अर्थ है, परिस्थिति की विशेषता का वर्णन कीजिए, तो आपको विशेषता अलग हो गया, आठ प्रकार के हैं, तो लिखिएगा परिस्थिति की विशेषता आठ प्रकार के हैं, फलना वन टू थ्री फोर करके स्टार्ट कीजिएगा, समझे। बस आज इतना ही।